नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए Sunday comment box part two यानी मंडे रिप्लाई बॉक्स में, जहां हम जिन जिन भाइयों के कमेंट का रिप्लाई संडे को पिक करके नहीं दे पाते हैं उसे मंडे रिप्लाई बॉक्स में देने की, उनकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करते हैं। तो चलिए गाइस, ज़्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। First question, Rahman panther, hello भाई, क्या एक कमरे जो कि पाँच पाँच का है उसमें खरगोश और बकरी के बच्चे जो आठ मंथ के हैं दोनों को एक साथ खुला रख सकते हैं? इससे कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगा? प्लीज़ सर जल्दी रिप्लाई करें। तो देखिए, आप खरगोश और बकरी के बच्चों को रख सकते हैं, बट मैंने आज तक कभी इस तरीके से खरगोश और बकरी को खुले में एक साथ नहीं रखा है, तो इसका मैं बेटर उत्तर आपको नहीं दे पाऊंगा। आप अपने हिसाब से देख लीजिए, अगर दोनों में फाइट नहीं होती है और लोग एक दूसरे को आराम से मैनेज कर जाते हैं तो रख सकते हैं, वरना अलग अलग ही रखिए। बाकी आप एक बार चेक जरूर कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओम गेमरो, सर मेरी मादा खरगोश मिट्टी खोद कर घर बना रही है, तो क्या ये बच्चे देने वाली है? मादा खरगोश काफ़ी बड़ी है, कुछ ही दिन हुआ है लाए हुए। तो देखिए, वैसे अक्सर खरगोश अगर मिट्टी पा जाते हैं तो गड्ढे खोदना स्टार्ट कर देते हैं और बिल बनाकर उसके नीचे रहना पसंद करते हैं। इसका ये मतलब नहीं है कि वो प्रेग्नेंट ही हो, बट आप तीस से बत्तीस दिन का वेट कर लीजिए, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जाउल खान, हमारी खरगोशनी ने अपना घर तो बना लिया है लेकिन वो बच्चे नहीं दे रही और ना ही अपनी छाती से बाल निकाल रही है। तो देखिए, अगर वो प्रेग्नेंट होगी तो अपने हिसाब से अपने छाती के बाल भी निकालेगी, घोंसला भी बनाएगी और घर बनाकर बच्चों को डिलीवर भी करेगी। उसके लिए आपको अभी बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, बस आप तीस से बत्तीस दिन का वेट करें और उसे अच्छे तरीके से खिलाएं पिलाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आदिपानसी द्विवेदी, मेरा खरगोश खाना नहीं खा पा रहा है, उसको पैरालिसिस हो गया है बहुत दिनों पहले से, अभी तक वो खाना खाता था पर आज नहीं खा रहा है। उसके ऊपर बिल्ली ने अटैक किया था पर उसको चोट नहीं लगी है, बस दो खरोचे लगी है, लेकिन उसका फेस सूज गया है और वो खाना नहीं खा पा रहा है। मैं क्या करूं, प्लीज हेल्प करिए। तो देखिए, आपके आसपास के जो भी करीब के डॉक्टर हों आप एक बार ले जाकर उनको दिखा लीजिए, क्योंकि ऐसे मैं बिना देखे आपको कुछ भी नहीं बता सकता और डॉक्टर की सलाह से ही आप ट्रीटमेंट करने की कोशिश करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, nine seven zero eight nine six five five seven two, इनका कहना है कि सर मैंने सिक्स Rabbit पाल रखे हैं, वह बीमार नहीं पड़े, इसके लिए मुझे क्या प्रिवेंशन लेना चाहिए? तो देखिए, आपको अपने Rabbit के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी होना जरूरी है और आप अपने Rabbit को हमेशा हेल्दी फूड ही देने की कोशिश करें। कोई भी रॉन्ग डाइट ना दे, वो बीमार वैसे भी नहीं पड़ेंगे। बस थोड़ा रख रखाव पर भी ध्यान दीजिए। और इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर कई वीडियोज हैं, आप जाकर देख लीजिए, जहां मैंने आपको डिटेल्स में बताने के साथ साथ दिखाने की भी पूरी कोशिश की है। ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि यहाँ मैं आपको डिटेल्स में नहीं बता सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबमिशन, मेरे खरगोश का बाल जाता मोटा मोटा जाता बन गया है, क्या करें उसके बाल का, कट कर दें, क्या करें? तो इसका आंसर है यस, आप उसकी स्किन को बचाकर हल्का हल्का सा सारे बालों को ट्रिम कर दीजिए, धीरे धीरे वहां फिर से नए बाल आ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, शाहजैन खान, भाई मैं पाकिस्तान से हूँ, मेरा Rabbit बहुत दिन से खामोश रहता है, उसे खुश कैसे करना है, प्लीज इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाओ। तो देखिए खरगोश कैसे हैप्पी रहते हैं, इस टॉपिक पर मैंने अभी हाल ही में एक वीडियो बनाया हुआ है कि खरगोश का भरोसा कैसे जीता जाता है, आप खरगोश के साथ कैसे खेल सकते हैं, मस्ती कर सकते हैं। तो आप मेरे चैनल पर जाकर उन वीडियोज को देख लीजिए, आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, शाहिद आलम, मेरे खरगोश का बच्चा चार दिन का है और उसके नाक से खून निकल रहा है, कैसे इलाज किया जाए, आप बताएं जल्दी। तो देखिए जब बच्चे छोटे हो जाते हैं तब उन्हें जब अक्सर हल्का फुल्का चोट चपेट कहीं लग जाता है तो ब्लड आसानी से निकलने लगता है और इस कंडीशन में आप उन्हें कोई मेडिसिन या दवा वगैरह भी नहीं दे सकते हैं, वरना और प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। हाँ, जहाँ से ब्लड निकल रहा है अगर जगह है तो आप कुछ देर पकड़ कर रखिए या फिर वहाँ हल्दी और सरसों के तेल का पेस्ट बनाकर लगाएं। बाकी अभी आप और दूसरा कोई भी ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरमान सर, मेरी मादा खरगोश मीटिंग नहीं करती है। तो देखिए मादा खरगोश के मीटिंग ना करने के काफ़ी सारे रीजन होते हैं और इन सभी टॉपिकों पर मेरे चैनल पर कई वीडियोज हैं, आप जाकर देख लीजिए, आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। Next question, scroll with Saurabh, भाई खरगोश के बच्चे मर गए, दो दिए थे, दोनों मर गए, उसकी माँ को कोई दिक्कत तो नहीं होगा ना? दूसरा बच्चा दस दिन के बाद मर गया। तो देखिए जब आप अच्छे तरीके से बच्चों की देखभाल नहीं करेंगे और माँ खरगोश को नहीं खिलाएंगे पिलाएंगे तब ये सब समस्याएं आपको फेस ही करनी पड़ेगी, इसलिए दोबारा से आप भूल कर भी ऐसी गलती ना करें और माँ खरगोश को ज़्यादा से ज़्यादा समय दें, बहुत ज़्यादा एकांत में ना छोड़े कि वो डिप्रेशन में चली जाए। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। Next question, gaming zone, sir मेरे पास सात खरगोश हैं, तीन नर हैं और चार मादी, ये सारे एक साथ ही रहते हैं। जब कोई मादी प्रेग्नेंट होती है, बच्चे देती है, फिर भी नर उसके साथ रहते हैं, नर को अलग नहीं कर रहा हूँ, इससे मसला होगा या नहीं? तो देखिए अगर हमेशा आप नर खरगोश को मादा खरगोश के पास रखेंगे तब हर महीने मादा खरगोश बच्चों को डिलीवर करती रहेगी और इस दौरान कभी भी मादा खरगोश कमजोरी का शिकार हो सकती है और डेथ कर सकती है। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। Next question, Poonam Pandey, sir please help कर दीजिए, मेरी रैबिट कुछ खा नहीं रही है एक हफ्ता से, डॉक्टर को दिखाया तो वो मुझे गैस का दवाई दिए लेकिन ये खा नहीं रही है और इसके दांतों में घाव भी है, प्लीज हेल्प कीजिए, बताएं, बहुत परेशान हूं। तो देखिए आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर मैसेज करें, जहां मैं आपको डिटेल्स में इसके बारे में जानकारी लेकर आपको कोई भी सलाह दे पाऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरिता बरनवाल, मेरी बन्नी चार दिन से पोटी नहीं कर रहा था, फिर मैंने उसे ड्यूलकोफ्लेक्स के बी जे की मेडिसिन आधा करके दे दी रात को और दूबा घास दी, अब उसे पोटी हो रहा है। तो देखिए वो अच्छे तरीके से जब तक पोटी ना करे आप उसे ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिलाएं और थोड़ा हरा नरम चारा भी दे दीजिए, जिससे उसका पेट पूरी तरीके से झरने लगेगा, पतला पोटी वो करने लगेगा और पेट साफ हो जाएगा, फिर आपको मेडिसिन देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिल्पा सुमन, मेरा रैबिट अचानक से बहुत सुस्त हो गया है, बस सोया हुआ है, उठ भी नहीं पा रहा है, कुछ खाना भी नहीं खा पा रहा है, प्लीज क्या करें बताएं। तो देखिए हो सकता है उससे गैस की समस्या हो गई हो या फिर उसके मुंह में छाले वगैरह पड़ गए हों या फिर उसके दांतों में दर्द हो रहा, इसी सब वजह से वो खाना नहीं खा पा रही है। तो आप एक काम कीजिए, अपने आसपास के किसी अच्छे वेट डॉक्टर के पास ले जाकर एक बार उसका ट्रीटमेंट करवा लीजिए, जिससे डॉक्टर टॉर्च की सहायता से उसके मुँह को चेक कर सकते हैं और उसे क्या प्रॉब्लम है बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमडी अफजल, सर मैं आपका बहुत पुराना सब्सक्राइबर हूँ, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि खरगोश का अगर हर चार दिन के बाद पेट खराब हो जाता है तो उस हालात में क्या करें? तो देखिए, अगर आपके खरगोश का हर चार दिन के बाद पेट खराब हो रहा है तब आपको ये समझना है कि उसे हाजमे का इशू आ रहा है और आप जो भी चीज़ें उसे खिला पिला रहे हैं उसमें कुछ चीज़ें ऐसी जिसे रैबिट पचा नहीं पा रहा है, हजम नहीं कर पा रहा, तो आप उसके खाने की चीज़ों में थोड़ा चेंजिंग कर दीजिए, आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। और अधिक जानकारी के लिए मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर मैसेज करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, लालतू घोष, राधा घोष, मैं अपने रैबिट के ऊपर बहुत खर्चा करती हूँ, साग खरीद कर लाती हूँ और बहुत ख्याल रखती हूँ, पर अभी भी बच्चा नहीं दी है। तो देखिए, आप उसका मीटिंग किसी अच्छे नर खरगोश के साथ करवाइए, जब सक्सेसफुल मीटिंग होगा तब वो प्रेग्नेंट होगी और बच्चों को डिलीवर करेगी। और आप उसे सिर्फ पालक या नरम चारा ही नहीं, आप उसे ड्राई फीड भी देने की पूरी कोशिश करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनिल कुमार, मेरा रैबिट खाना नहीं खा रहा है, वह क्या खिलाऊं कि खाने लगे? तो देखिए, अगर आपका रैबिट खाना नहीं खा रहा है तो हो सकता है उससे गैस वगैरह की समस्या हो या उसके मुंह के अंदर कोई प्रॉब्लम हो। आप उसे उसकी मनपसंद चीज़ें खिलाएं और एक बार आप उसे डॉक्टर के पास ले जाकर उसका चेकअप कराने की कोशिश करें बस। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुनिया Suryansh rabbit fun corner, भाई मेरे खरगोश के बाल की चमक जा रही है, क्या करूं? तो देखिए, खरगोश के बालों में चमक कैसे लाया जाता है, इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर कई वीडियोज है जिसमें मैंने डिटेल्स दिखाया और बताया दोनों है। आप जाकर मेरे चैनल पर उन वीडियोज को देख लीजिए और उसी तरीके से अपने रैबिट को मैनेज करें, आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। Next question, S K Rocky, sir मेरा रैबिट पहले से ज़्यादा बहुत बदमाश हो गया है, क्या करूं? जरा से पिंजरे में रख दूं तो वो बाहर निकालने के लिए जोर जोर से पिंजरे को ठोकता है। तो देखिए, अगर आप उसे हमेशा बाहर ही रखते हैं तो बाहर ही रखिए, कोई दिक्कत नहीं है, पिंजरे में रखने की कोई आवश्यकता नहीं है। और अगर चाहें तो रख सकते हैं, क्योंकि जब रैबिट अपने आनर से ज़्यादा घुल मिल जाते हैं तब वो कभी भी पिंजरे में रहना एक्सेप्ट नहीं करते हैं, उन्हें बिल्कुल भी पिंजरे में जाना पसंद नहीं होता है। तो आप देख लीजिए अपने हिसाब से अपने रैबिट को मैनेज करें, क्योंकि आपके बताने के हिसाब से लग रहा है कि आप अपने रैबिट को बहुत प्यार करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलान प्लायज, मेरा खरगोश लाल बाथरूम कर रहा है और मेल फीमेल से टच होता है तो फीमेल चिल्लाता है। फीमेल की एज एक साल का होने वाला है, तीन चार मंथ में, मेल का पता नहीं, ज़्यादा खाना दूं कि कम खाना? तो देखिए, आप खाना पीना जैसे देते हैं वैसे ही देते रहिए। अगर आपकी मादा खरगोश प्रेग्नेंट हो जाएगी तब वो मेल रैबिट को अपने पास नहीं आने देगी। बाकी अगर आपकी मादा खरगोश पहली बार नर खरगोश के पास जाती है, नर खरगोश उसके पास पहली बार जा रहा है, तब ऐसी हरकतें मादा खरगोश कर सकती है। तो आप नर खरगोश को मादा से अलग रख दीजिए और एक महीने वेट कर लीजिए, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। Next question, Gautam Sharma, hello sir, hello sir, मेरा खरगोश अलमारी में चढ़कर चाय पी जाता है, इससे उसको नुकसान तो नहीं होगा, प्लीज सर बताएं। तो इसका आंसर है यस, इससे उसको काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है, इसलिए चाय पीने से अपने रैबिट को बचाएं। Next question, Abdul Karim, fake nesting का क्या मतलब है? तो देखिए, जब मादा खरगोश प्रेग्नेंट नहीं होती है उसके बाद भी घोंसला बनाती है, नेस्टिंग करती है, तो उसी को फेक नेस्टिंग कहते हैं। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। जय हिंद।